नमस्कार दोस्तों, vardhmanastrology चैनल में आप सबका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि व्यापार व बुद्धि के कारक बुध 24 मई 2020 को 70 दिन के लिए अपनी स्वयं की राशि मिथुन में जा रहे हैं। यहाँ पर बुध 1 अगस्त 2020 तक रहेंगे। इस बीच में बुध 18 जून को वक्री भी होंगे और 12 जुलाई को मार्गी भी हो जाएंगे। दोस्तों, ग्रहों में बुध को राजकुमार का दर्जा प्राप्त है। बुध बुद्धि, व्यापार, तर्कशक्ति, ज्योतिष, अकाउंट्स, स्किन, गर्दन व वाणी, हंसी मजाक, ममेरे भाई बहन, काला जादू आदि बहुत सी चीज़ों के कारक हैं। बुध के अपनी राशि में आने से बुध अपने से संबंधित कारकत्वों के सभी को अच्छे फल प्रदान करते हैं, क्योंकि जब भी कोई ग्रह अपनी राशि में प्रवेश करता है तो वह वहाँ पर कोई भी कार्य करने के लिए फ्री होता है और वहाँ पर वह सबसे ज़्यादा खुश भी रहता है। इसलिए बुध के अपनी राशि मिथुन में प्रवेश करने पर बुध भी अपने से संबंधित सभी कार्यों व कारकत्वों के स्वतंत्रतापूर्वक फल दे पाने की स्थिति में होंगे। बुध दो राशियों के स्वामी हैं। बुध के पास मिथुन के अलावा कन्या राशि का भी स्वामित्व है। अब किस लगन की कुंडली में बुध को किन किन भावों का स्वामित्व प्राप्त होगा, उसके अनुसार भी बुध अपना अलग अलग प्रभाव सभी लगन के जातकों को प्रदान करेंगे। उसके बारे में हम अभी सभी लगनों के बारे में जानेंगे। बुध इन सत्तर दिनों में अपनी राशि मिथुन में ही रहेंगे। इस बीच 18 जून को मिथुन राशि में ही वक्री हो जाएंगे और 25 दिन बाद 12 जुलाई को मार्गी भी हो जाएंगे। बुध इस राशि में अपनी राशि मिथुन में ही रहेंगे। वो अपनी राशि मिथुन से वृष में नहीं जा पाएंगे। इस कारण से बुध के वक्री होने का हमें ज़्यादा असर देखने को नहीं मिलेगा। बुध अलग अलग लग्नों में अलग अलग भावों के क्या क्या प्रभाव देंगे, आइए जानते हैं। आज हम सिंह लगन के जातकों के बारे में बात करेंगे। सिंह लगन के जातकों की कुंडली में बुध सेकंड एंड इलेवेंथ हाउस के लॉर्ड हैं और वो स्वयं इलेवेंथ हाउस में मिथुन राशि में स्थित होंगे, जो कि उनकी खुद की राशि है। इलेवेंथ हाउस में सारे ग्रह अच्छे ही माने जाते हैं। यह भाव लाभ का भाव है, बड़े भाई बहनों का भाव है। पिता के भाइयों व ससुर को भी हम इसी भाव से देखते हैं। बुध के यहाँ गोचर की दशा में आपको सभी सुख साधनों का सुख प्राप्त होगा। बड़े भाई बहनों व पिता के भाइयों का भी सहयोग मिलेगा। समाज से आपको सम्मान प्राप्त हो सकता है। आप यदि शादीशुदा हैं तो आपको आपके ससुर का भी बहुत सहयोग प्राप्त होगा। बुध के पास आपके द्वितीय भाव का भी स्वामित्व प्राप्त है, जो कि धन का भाव है, आपकी वाणी का भाव है, आपकी जमा पूंजी और आपके कुटुंब व परिवार का भी भाव होता है। इस भाव का स्वामी आपके ग्यारहवें भाव में होगा। यह बहुत ही शुभ योग होता है। आप खाने पीने के बहुत शौकीन होते हैं। आप बहुत महत्वाकांक्षी भी होते हैं। आपके मित्रों से आपको लाभ हो सकता है। आपको आपके परिवार का भी पूरा सहयोग प्राप्त होगा।
आपके कई सोर्स ऑफ इनकम भी हो सकते हैं। तो दोस्तों, ये था सिंह लगन वाले जातकों के लिए बुध के मिथुन राशि में गोचर के प्रभाव। आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक अवश्य करें, साथ ही हमारे चैनल vardhmanastrology को सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।